हेलो फ्रेंड्स, मैं कृष्णा स्वागत करता हूं आपका इस यूट्यूब चैनल पर और मैं आपके सामने हूं फिर से एक नए वीडियो के साथ। और आज का हमारा जो टॉपिक है वो राष्ट्रीय उद्यान से संबंधित है और राष्ट्रीय उद्यान का नाम है केयबुल लामज़ाओ राष्ट्रीय उद्यान, जो मणिपुर में पड़ता है। और ये सभी राष्ट्रीय उद्यानों में से बहुत यूनिक है और यहाँ से क्वेश्चंस अभी रिसेंटली जो एसएससी जीडी का एग्जाम हुआ था उसमें भी पूछा गया था और क्या क्वेश्चन था अभी बात करेंगे आगे। सो, जहाँ भी जीके पूछी जाती है जैसे रेलवे, एनटीपीसी, ग्रुप डी, पटवारी, पुलिस और दिल्ली पुलिस, वहाँ जो जीके का पोर्शन है वहाँ ज्योग्राफी का भी पोर्शन होता है, तो वहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो हम आगे बात करते हैं और कोशिश करेंगे कि इस टॉपिक से रिलेटेड आपका एक सिंगल क्वेश्चन बाहर नहीं जाए, क्योंकि जितनी भी इससे रिलेटेड चीज़ें हो सकती है मैं कंप्लीटली इसमें बताने की कोशिश करूँगा आपको। सो बने रहिए लास्ट तक और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना। तो स्टार्ट करते हैं हमारा वीडियो आज का, केयबुल लामज़ाओ national park. Keibul Lamjao national park Loktak झील, जो कहाँ की झील है? मणिपुर की मीठे पानी की झील है। कहाँ की झील है? मणिपुर की। आप दो चार बार अगर इसे रिवीजन करोगे तो आपको तुरंत ये याद हो जाएंगी, इतना हार्ड नहीं है। और जो इस झील की सबसे बड़ी बात है, पहले इस झील को पढ़ना पड़ेगा क्योंकि केयबुल लामज़ाओ नेशनल पार्क स्थिति कहाँ है? इस झील के अंदर है। तो झील के बारे में कुछ पॉइंट्स हम देखेंगे। और क्वेश्चन यही आया था जीडी में कि लोकटक झील से संबंधित, लोकटक झील से संबंधित है मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा या मेघालय। तो हमें मणिपुर पर टिक करना था, तो ये उसका आंसर था मणिपुर। तो आगे चलते हैं हम। मणिपुर की मीठी झील है लोकटक झील। और यहाँ की इस झील की सबसे फेमस बात क्या है, सबसे इम्पोर्टेंट, कि तैरते हुए वनस्पति और मिट्टी से बने द्वीपों के लिए प्रसिद्ध है। ये किसके लिए प्रसिद्ध है? तैरते हुए वनस्पति और मिट्टी से बने द्वीपों से। मिट्टी से बने द्वीप कैसे दिखते होंगे, अभी मैं आपके लिए पिक भी लेके आया हूँ, इमेज, तो अभी हम शो करेंगे आगे चल के। सो देखते रहिए वीडियो को लास्ट तक। तो जिन्हें वहाँ स्थानीय भाषा में क्या बोलते हैं, स्थानीय भाषा में क्या बोलेंगे उनको? फुमडी। फुमडी के नाम से जाना जाता है। आपने करंट अफेयर्स में भी पढ़ा होगा कहीं, क्योंकि ये करंट अफेयर्स में चलता ही रहता है मुद्दा। तो मिट्टी से बने हुए जो द्वीप होते हैं, वनस्पति और मिट्टी से बने हुए द्वीप होते हैं छोटे छोटे, उनको फुमडी बोलते हैं स्थानीय भाषा में। और उन्हीं पर लोग घर बना के रहते हैं वहाँ, और आगे उनको भी देखेंगे हम, तो उनको फुमडी बोलते हैं। और थोड़ा सा आगे चलते हैं तो ये फुमडी है, ये जो छोटे छोटे द्वीप है, जो वहाँ जो हिरन होते हैं, तो वो हिरन एक फुमडी से दूसरे फुमडी पर जब जंप मारते हैं तो वो दूर से दिखाई देने पर ऐसे लगता है कि जैसे हिरन डांस कर रही है। तो उस हिरन को क्या बोलते हैं? डांसिंग हिरन। उस हिरन को डांसिंग हिरन के नाम से जाना जाता है और वहाँ स्थानीय भाषा में इसे संगाई बोलते हैं, इसे संगाई बोलते हैं या इसको संगाई भी बोलते हैं, आपको याद रखना है संगाई।
संगाई भी बोलते हैं इसे स्थानीय भाषा में डांसिंग हिरन, क्योंकि वो जब एक एक द्वीप से दूसरे द्वीप पर जब छलांग मारती है तो उस टाइम में वो बिल्कुल ऐसे वाइब्रेट होती है, मूविंग करती है पानी में, जो दूर से देखते हुए तो बहुत ही अच्छी लगती है, तो उसे ऐसा लगता है कि वो हिरन डांस कर रही है। तो आपको याद रखना है डांसिंग हिरन कहाँ के लिए बोल रहे हैं हम, लोकटक झील के अंदर डांसिंग हिरन मणिपुर में है। और स्थानीय इसका भाषा, स्थानीय इसको लोग क्या बोलते हैं, संगई बोलते हैं, स्थानीय भाषा में संगई बोलते हैं या संघाई भी बोलते हैं कई जगह। तो आगे चलते हैं, इसके बारे में हम बात करते हैं। और तो इस झील का कुल क्षेत्रफल कितना है, इस इस झील का कुल क्षेत्रफल है 280 वर्ग किलोमीटर। आपको याद रखना है, क्वेश्चंस कहीं से भी आ, आ सकते हैं। आजकल का जो वाइड एंगल हो गया कम्प्लीटली, इतना हार्ड जो कंपटीशन हो गया, तो उसके देखते हुए एक भी सिंगल क्वेश्चन हमारा इस टॉपिक से तो बाहर नहीं जाना चाहिए। तो आगे चलते हैं, इसकी जानकारी और इकट्ठी करने की कोशिश करते हैं हम। जो फुमडी मैंने बताया था आपको, जो छोटे छोटे द्वीप, तो इन इनका जो हिस्सा होता है, जो 80 परसेंट भाग पानी के अंदर होता है इनका, और 20 परसेंट पर सतही भाग होता है जिस पे घर वगैरह और कई जीव जंतु भी रहते हैं। तो झील पे तैरते रहते हैं ये, और पशु पक्षी पौधे और प्रजातियाँ निवास करती है। इस इन जो फुमडीज़ है इनके ऊपर पशु भी रहते हैं, पक्षी और पौधे और कई प्रकार की पौधों की जनजातियाँ, पक्षियों की जनजातियाँ ये निवास करते हैं यहाँ पे। सो आगे चलते हैं थोड़ा सा हम। अब बात करते हैं हमारे नेशनल पार्क के बारे में, क्या क्या फैक्ट्स यहाँ से बन सकते हैं। सो स्टार्ट करते हैं। केयबुल लामज़ाओ नेशनल पार्क मणिपुर में है और लोकटक झील में है। तो ये झील का सबसे बड़ा तैरता हुआ द्वीप है, आपको याद रखना चाहिए। ये झील का सबसे बड़ा तैरता हुआ द्वीप है और इसका क्षेत्रफल कितना है, चालीस वर्ग किलोमीटर, चालीस स्क्वायर किलोमीटर है इसका क्षेत्रफल। और विश्व का एकमात्र, विश्व का एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क है ये। विश्व का एक ही है नेशनल पार्क या राष्ट्रीय उद्यान जो तैरता है पानी पे। कौन सा है? केयबुल लामज़ाओ। किस झील में है? लोकटक झील में है। कौन सी जगह है? मणिपुर राज्य में है। तो आगे चलते हैं। यहाँ सदाबहार जंगलों से बना है ये। ये जो केयबुल लामज़ाओ जो नेशनल पार्क है वो सदाबहार वनों से बना हुआ है और इसमें लगभग 235 पौधों की प्रजातियां पाई जाती है। 235 प्लस प्रजातियां पाई जाती है पौधों की और 100 प्लस प्रजातियां पाई जाती है पक्षियों की और 425 किस्म के जानवर पाए जाते हैं इस पे। तो ये बहुत बड़ी संख्या है, बहुत अच्छी संख्या है। और जो मणिपुर सरकार है वो काफ़ी संरक्षण भी करती है यहाँ पे। सो आगे चलते हैं हम। उन्नीस सौ सतहत्तर में, 1977 में नेशनल पार्क इसे घोषित कर दिया गया था। 1977 में ही इसे नेशनल पार्क घोषित कर दिया गया था। और ये नेशनल पार्क के साथ में बहुत अच्छा पर्यटन स्थल भी है, बाहर से लोग काफ़ी आते हैं यहाँ देखने के लिए, काफ़ी अच्छी जगह है, आपको भी कभी मौका मिले तो ज़रूर जाना वहाँ। तो इन द्वीपों पर लगभग चार हज़ार लोग रहते हैं। सबसे अच्छी बात है ये कि यहाँ पर चार हज़ार लोग रहते हैं। इन सभी जो फुमडी के नाम बताया मैंने आपको, यहाँ इस झील में चार हज़ार लोग रहते हैं। और इनका व्यवसाय क्या है? इनका व्यवसाय मछली है। मछली का उत्पादन करते हैं ये, मछली को इकट्ठी करके व्यवसाय करते हैं और प्रोडक्शन करते हैं मछलियों का, एक्सपोर्ट भी करते हैं यहाँ से। मछली बहुत ज़्यादा एक्सपोर्ट होती है इस झील से। और ये जब मछली पकड़ते हैं यहाँ के लोग तो उनके पास छोटी छोटी नावें होती है। तो छोटी छोटी नावों को वहाँ क्या बोला जाता है? शिकारा। क्या बोला जाता है वहाँ उन नावों को? उन नावों को शिकारा बोला जाता है। और आगे हम चलते हैं और इनकी पिक्स देखने की कोशिश करते हैं किस तरकी किस तरीके से ये जो नेशनल पार्क हमारा जो दिखाई देता है। तो चलिए पिक की ओर चलते हैं हम। ये आपको दिखाई दे रही होगी पिक। अब ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये 40 वर्ग किलोमीटर स्क्वायर में इसका क्षेत्रफल है। यही है केयबुल लामज़ाओ नेशनल पार्क जो मणिपुर में लोकटक झील आपको दिख रही होगी। ये ये झील है और इसमें कई छोटे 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 टापू बने हुए हैं, छोटे छोटे द्वीप हैं जो मिट्टी से और वनस्पति से निर्मित है। और उन पे भी क्या लोग, यहाँ के लोग उन पे भी घर बना के रहते हैं और वहीं पे व्यवसाय करते हैं। तो दूसरी पिक एक और देखते हैं हम इसकी, आपको दिख, दिखाई दे रहा होगा कितना अच्छा लग रहा है दूर से। इसके ऊपर भी कई बिल्डिंग्स बनी हुई है, कई घर बने हुए हैं। सो दूसरी पिक में अगर हम देखना चाहें तो ये देखो इस प्रकार से जो घास के जो द्वीप होते हैं यहाँ, छोटे छोटे द्वीप होते हैं घास के, तो वहाँ पे रहने योग्य कुछ बना लिया जाता है और वहाँ मछली का प्रोडक्शन किया जाता है। इन्हें मछली पकड़ते हैं ये लोग और उसका व्यवसाय करते हैं और उसका प्रोडक्शन किया जाता है मछली का। और इनके पास एक ही यही व्यवसाय है इनका। सो आगे चलते हैं, एक और पिक मैं आपके लिए लेके आया हूँ इससे संबंधित, और जो मैंने बताया था आपको जिसकी नाव, किस नाव का उपयोग करते हैं ये और उसको क्या बोलते हैं, शिकारा बोलते हैं उसको। इस ये पतली सी नाव होती है, काफ़ी लंबी नाव होती है और ये मछली प्रोडक्शन में और कहीं भी आने जाने का काम ये ना, इस ये नाव से ही करते हैं। तो कैसा लगा आप, आज आपको ये वीडियो? और ये मैंने थोड़ा सा एक और पिक लेके आई। देखो इस पिक के अंदर क्या है कि जैसे ये इन्होंने घर बनाया है, इसी के अंदर घर बना रखे हैं, एक छोटा सा द्वीप है और यहीं से मछली प्रोडक्शन करते हैं। और एक गोल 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 काफ़ी इस झील में ये टापू है और तैरते रहते हैं, एक एक जगह से दूसरी जगह जाते रहते हैं ये टापू, ये जो द्वीप है। तो स्थानांतरण हो, होते रहते हैं ये जगह से। तो आपको ध्यान रखना है कि द्वीप, सबसे पहले हम किसकी बात कर रहे थे अभी, एक छोटा सा रिवीजन करते हैं हम। पहले हमने बात की कि ये किस झील में है, लोकटक झील में। लोकटक झील के अंदर मणिपुर के अंदर है और यहाँ पे वनस्पति और मिट्टी से बने हुए द्वीप है जिनको फुमडी बोला जाता है। और वहाँ पर डांसिंग हिरन, डांसिंग हिरन का अगर आपको एग्जाम में नाम पूछा जाए कि किससे संबंधित है तो लोकटक झील से संबंधित है। और थोड़ा सा आगे चलते हैं हम तो उसको संगाई बोला जाता है, जो हिरन होता है उसको संगाई बोला जाता है। और झील का कुल क्षेत्रफल कितना है, 280 वर्ग किलोमीटर है। और फुमडी इनका 80% भाग कहाँ रहता है, पानी में रहता है और झील में तैरते रहते हैं। यहाँ पे पशु पक्षी पौधे प्रजातियाँ सब कुछ पाया जाता है यहाँ पे। और मणिपुर सरकार इनका संरक्षण कर रही है। और इसका 40 वर्ग किलोमीटर स्क्वायर और जनजाति और ये दो दो सौ पैंतीस पौधों की प्रजातियाँ और पक्षियों की सौ से ज़्यादा प्रजातियाँ, 425 किस्म के जानवर। तो ये डाटा आपको याद रखने हैं। और ये याद कैसे होंगे आपको, याद अगर आप इस क्लास को कम्प्लीटली एक पेज पे उतारोगे और एक दो बार देखोगे तो आपको याद हो जाएगा। और काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर्स मैं आपके लिए लेके आता हूँ, तो उनको थोड़ा सा ध्यान में रखा करो क्योंकि क्वेश्चंस आजकल वाइड पूछे जा रहे हैं। सो थैंक यू. आपको कैसा लगा आज का वीडियो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ लाइक और शेयर बिल्कुल करना। So thank you, thank you all, thank you.